मेरे कीचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की जो में रेसिपी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ वो आल टाइम सब की इतने फैवरेट है कि उसका नाम सुनके आप सब की मुमें पानिया जाए आप लोगों के लिए लेके आई हूँ आज एक रेसिपी उसका नाम है पीजा पीजा जो एक इटालियन शेवरी डिस है जिसका एक वेस बनाया जाते है उसके उपर हमारे पसंद के टॉपिंग्स एड के जाते है और उसको चीज दाल के ओवन में बेक किया जाता है लेकिन इस्ट लेने पडा देने हैं कि इस्ट का ओज और बणा सबसें पल्या आरा समय हिस्ट के लुए एक इस्ट वार्म आज शुआ भार हुआ है अनुए वाटर लेना पढकराईगा उसके बाद ने हैं यह जो है श्मिदेट परने वाले है पिजले लिए तो क्षेट पिशाब में ब्रॉपिस्ट पर्मेंटेशन के लिए रख देंगे 10 तो 15 मिर्चे, तब तक टक हमारी इस्ट पर्मेंटेशन होती है तब तक हमारा जो आपिंगे पीशा का हम चॉप कर लेंगे टॉपिंग में मैंने लिये हैं अनियन, टैप्सिकम, टॉमेटो एंड पनिल लिया है मैंने सबसे पहले तो में आनियन को स्लाइस कर लोगे आपको और भी वेजिटेबल्स चाहिए जैसे कि मश्रूम हो गए ब्रोकली हो गए रेड बेल पेपर हो गए येल्व बेल पेपर हो गए उसके इसाब से आप एड़ करके अपकी मन पसंद पीजा के टॉपिंग बना सकते हैं कि अब ही मार्केट में जैसे लॉकडाउन चल रहा है तो मुझे तो नहीं मिले मश्रूम और ब्रोकली अगर शायद आपको मिल जाए तो कि अज़िटेबल्स जो है वो एड़ करते जाएंगे पनीर पीजा बनाएंगे आज अज़िए चोटे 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 अज़िए हमारे जो टॉपिंग के मोटो रेडियो हो गया है अभी हम देख लेगे कि हमारे इस टॉपिंग अज़िए फर्मेंटेशन होई एक है कि अज़िए हमारी इस्ट कितनी फर्मेंटेशन हो गई है ऐसा फ्लॉफिनेस होना जिए और ऐसे जो है जाली ऐसी जाली वाला आपका इस फर्मेंटेशन होना जिए अब इसके अंदर हम पीजा का डो बनाएंगे पीजा का डो बनाने के लिए सबसे पहले अब ही चाहिए मैदा तो मैं इतना पे वन कब जिदना मैदा ले रही हूँ अब इसके बाद हम एड करेंगे इसमें साल्ट टू टेबल स्पून अफ और अभी पीजा का डो बनाना है तो पीजा का डो दीरे दीरे आप ऐसे करते जाहिए उसको थोड़ा मैदा एड करेंगे करेंगे मैं थोड़ा इसमें हाट वाटर यूज़ करेंगे अभी हम दो को ऐसे नीचे ले लेंगे कि मैं आप थोड़ा मैदा डस्ट कर लोगी आपको ऐसे कर लेना है डो को जैसे आप देख सकते जाली जाली जैसे हो रहें कि दस्ट से पंद्रा मिनिट ऐसा करने के बाद आपको जो हमारा बावले उसमें ऑईल लगा के डो को रख देना है अब तक हम इसको राइस के लिए रेश्ट देना है ताकि हमारा डो राइस हो जाए और सॉफ्ट हो जाए अब जब तक हम इसको राइस होने के लिए रखा है हमने डोको तब तक हम हमारे जो सॉस है सॉस मनाइंगे और पीजा का जो टॉपिंगे उसको सौते करेंगे मैंने गैस चालो करके ऐसे पैन रख दिया है अब पैन में हम डालेंगे वन टीस्पून जितना आई तब उसमें हम हमारे जो टॉपिंग हमने रेदी किये और नियान कैप्सिकम की वह सारी एक कर लेंगे इसको इतना नहीं पकाना है हमें इसको हम थोड़ा ही पकाएंगे कि यह अवन में तो जाने नहीं वाला है ना इसलिए इसलिए थोड़ा पैन पे साथे कर लेंगे और उसके बाद हम पीजा पे टॉपिंग दालेंगे तब और पक जाएगा इसमें में थोड़ा सॉल्ट एट करने वाली हुआ हुआ है क्या पनील टॉमेटों कैप्सिकम कितना कलर्फुल लग रहा है और इसकी सुगन तो माई गॉड़ा कभी-कभी खाना ऐसा होता है कि हम उसे देखके अभी तक बनाने फिर भी देखते उसको खाने क्या मन कर जाता है कर लेंगे इसको निकाल लेंगे एक बावल में अब देख सेटों कि कितना मस्त कलर्फुल लग रहे हैं अब उसी पैन में जिसमें हमने वेगेड़ाबल सौटे कि उसमें हम लोग सास्ट बनाने के लिए वन टेबल स्पून अफॉल अफॉल सम गार्लिक चॉप किया वह उसको लेंगे टू टेबल स्पून अफॉल मेरी स्पून बहुत छोटी है आपको जैसे सौच इसको अच्छे से स्वाथे कर लेंगे जब तक ये ब्राउन हो जाए तपर ये टॉमेटों प्यूरी मैंने घर अपिछर में ग्राइंड करके उसकी प्यूरी बनेंगे आपको अच्छे को जाने टॉमेटों प्यूरी डालेगे अच्छे को जाए था तरा सौल्ट हैट करेंगे जब टोड़ी चीली फ्लेक्स एट करेंगे इसमें पूरे गानो आप देख सकते हो कैसे जो शॉस पीक हो गया अब गैस बंद कर देंगे इसको निकाल देंगे इसको निकाल देंगे अब आप अब हम देख लेंगे कि हमारा पीजा कर डो कैसा हुआ है ओ देखा कितना राइस हो गया अब हम इसको जो इसमें जो एर होते है वो निकाल देंगे इसको नीचे ले लेंगे बिल्कों मैडा दस्ट करूंगे और थोड़ी आपे मैंने सूजी लिए जिसको बोलते रवा अब हम रवा और मैदा दोनों में हमारे पीजा मिक्स करके बनाएंगे बेज अब इसको अब इसको अब इसे रोटी बनाने आपको अगर आपको लग रहा है कि चीपक रहा है तो आप थोड़ा मैदा और ले सकते हो अब यह हो गया है मैं इसको ऐसे फोक से चेट कर देंगे ऐसे आपके उसमें एड रहे नहीं अब जो पैन है उसमें में हाफ टी स्पून अब जितना ऐसे और ग्रीस कर लेंगे जो हमारा बेज है वह इसमें ऐसे डाल देंगे और लो फ्लेम रखेंगे इसको एक ही साइड पे होने देना आपको इसकी दूसरी साइड जो है जैसे कि हमने नीचे वाला पाट रहा है वह साइड अच्छे से पंक्चे आए तो यह इसके उपर हम टॉपिंग करेंगे इसके आपको थोड़ी दिल के बाद देखना है कि यह कैसे नीचे वाला जो पाटे वह पका हुआ कि ने अब हम इसको निकाल दूरी इद्धा ऐसे यह ऐसी क्रिस्पी जैसा होना शीए लेख सकते आप एक साइड का भी यह हो गया है अभी हम को नीचे के साइड को पकाना लेकिन टॉपिंग इसके ऊपर करेंगे एक सो लेस्टाड टॉपिर यह हो गया है अब हम इसके ऊपर घुर्ट जो तो इसके ऊपर जो सॉस मना है था वो स्पीट करेंगे पर आप यहां पर थोड़े हैलेपीनो एंड ब्लैक ओलिज है तो में आपे हैलेपीनो एट करूंगे अगर आपके पस नहीं तो भी चले तो अब आप कि इतना भी चीज आप उपर से मठेट करना कि कि जो हमारे टॉपिंगे जो वेजिटेबल से वह दिखेंगे नहीं फिर पूरे चीज में छुप जाएंगी फिर आपको उसको डूलना पड़ेगा कहां है कहां है कहां अब में आपे जो मेरे पैन उसमें तोड़ा ऐसे टेल डा अब यह जो हो गया है उसको में उठा के इसको ऐसे धक देंगे दर्वाजा बंद अब यह दर्वाजा खोलेगा पांच मिनिट के बाद तब तक के लिए लो फ्लेम पे रखना पीजा को अगर मैं आप के पास ही पीजा अगर लेकर आ सकती वीडियो से बाहर तो मैं अब भी तुरंत आपको यह पीजा खेला लेगा कि देखिए अब जीज से भरपूर व्याजी देवल से भरपूर हमारा पीजा अब नीचे से देखिए नीचे से भी एक ऐसे हो गया है थोड़ा भी कच्चा नहीं है थोड़ा भी पैन में भी ऐसे ओवन की तरह पीजा बना सकते हो ऐसे ही एजी क्वीक एज़ी रेसिपिस के लिए झाल